नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि सेफपो प्राइम सीवी टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है सेफपो प्राइम सीवी टाबलेट को कैसे लेना चाहिए और सेफपो प्राइम सीवी टाबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यहाँ भी डिसकस करेंगे कि सेफपो प्राइम सीवी टाबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए Cepoprime CV एक brand name है Cepoprime CV tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है Cepoprime CV tablet के अंदर salt composition Cepodoxin 200 mg और potassium clavulinate 125 mg होता है Cepoprime CV एक antibiotic दवा है Cepoprime CV tablet का उप्योग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है जैसे फेफरों में bacterial infection होने पर, pneumonia होने पर, खासी होने पर, पेट में infection होने पर, दातों या मसूरों में infection होने पर, जोडों या हड्डियों में infection होने पर, पेशाब में infection होने पर और कान नाग गले या तवचा पर infection होने पर Dr. Cepoprime CV tablet को लेने की सला दे सकता है इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर कोई घाव होने पर या तवचा पर कोई इनफेक्शन होने पर भी Dr. Sefpo Prime CV टैबलेट को लेने की सला दे सकता है शरीर में इनफेक्शन होने पर बुखार हो सकता है इसलिए बुखार होने पर भी Dr. Sefpo Prime CV टैबलेट को लेने की सला दे सकता है इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स है जिन में आपका Dr. Sefpo Prime CV टैबलेट को लेने की सला दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Sefpo Prime CV टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Sefpo Prime CV टैबलेट की वज़े से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, बदहजमी होना, त्वचा पर रैशिस होना, त्वचा पर खुज़ी होना, पेट में दर्ध होना और दस्त होना आधी साइड इफेक्ट्स सेफपो प्राइम सीवी टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की सेफपो प्राइम सीवी टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है. सेफपो प्राइम सीवी टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है. और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर सेफको प्राइम सीवी टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। सेफको प्राइम सीवी टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको सेफको प्राइम सीवी टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि सेफको प्राइम सीवी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। सेफको प्राइम सीवी टैबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने सेफ़को प्राइम सीवी टैबलेट को लेने की सला दी है। क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक सेफ़को प्राइम सीवी टैबलेट को लेने से एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है। और एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटिबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी। और सेफपो प्राइम सीवी टाबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इंफेक्शन वापिस आ सकता है। इसलिए आपको सेफपो प्राइम सीवी टाबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। सेफपो प्राइम सीवी टाबलेट वाइरल इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किडनी की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में सेफको प्राइम सीवी टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है. वैसे सेफको प्राइम सीवी टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी सेफको प्राइम सीवी टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है इसलिए डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सेफको प्राइम सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सेफको प्राइम सीवी टैबलेट से संबंधित कोई प्रशन है तो आप कमेंट करके पुछ सकते ह हम घपके ग्यात याईम से एंगे माल करके ले लुछ सेल्ग कर दोपकतनी।